दोस्तों, इंडिया के अंदर फार्मिंग में, एनिमल हस्बेंड्री में, डेयरी सेक्टर में सबसे बड़ा जो प्रमुख बदलाव का जो कारण बना है कम से कम 90 के दशक के बाद से, तो वो रहा है ब्रीडिंग। अगर नस्ल में सुधार नहीं होगा तो फीडिंग, ब्रीडिंग, इक्विपमेंट, मार्केटिंग, ये सारे चीज़ें जो है संभव नहीं होगी, क्योंकि प्रोडक्शन ही नहीं होगा तो हम प्रोजेक्ट लगा के या सिस्टम को पकड़ के क्या करेंगे। अगर प्रोडक्शन हमारे पास अच्छा स्तर का रहेगा तो लोगों का झुकाव भी रहेगा, लगाव भी रहेगा और उनको कई तरह की फ़ायदा मिलेगा। आज खास बातचीत में अरुण सर जो हमारे डॉक्टर हैं बिहार के, काफ़ी सालों का, 20 साल से अनुभव है सर इस सेक्टर में,
है, बहुत दिन से काम कर रहे हैं।
20 साल से अनुभव है। इन्होंने ट्रीटमेंट भी करते हैं, लोगों का बहुत सेवा देते हैं पशुओं को, और इसके बाद जो है ब्रीडिंग का बहुत बहुत महत्वपूर्ण इनके पास एक नॉलेज है, वो हम शेयर करना चाहते हैं जनता के पास। सर, क्या ब्रीडिंग के बारे में क्या नॉलेज देना चाहते हैं जनता को?
देखिए, ब्रीडिंग पर अगर नहीं काम होगा तो दूध उत्पादन न बढ़ेगा तो कोई गाय नहीं पोसेगा, कोई नहीं पोसेगा,
जी जी, कोई नहीं पोसेगा तो गौ माता के रूप में सेवा के लिए नहीं पोसेगा, मतलब भगवान का कोई अथी नहीं है उनमें।
नहीं, एकदम खत्म हो जाएगा, ये खत्म हो जाएगा, नहीं रहेगा ना।
अच्छा,
देखिए, सबको यह पैसा के पीछे दौड़ रहा है, बात समझिए।
जी जी जी
तो अगर दूध बेच के हमको पैसा नहीं आएगा तो गाय काहे के लिए खरीदेगा।
जी जी,
और 2 लीटर 4 लीटर वाला अगर दूध वाली गाय रहेगी तो घर में बंटवारा हो जाएगा दूध के लिए, एकदम निश्चित है।
अच्छा जी, हाँ ना, बंटवारा हो जाएगा।
घर में ज्वाइंट फैमिली तभी रहेगा जब उसके यहाँ संपूर्ण भोजन का व्यवस्था।
तो सर, ये जो नस्ल सुधार का क्या जो रोल है फार्मिंग में, उसके बारे में आगे आप बताएं कि लोगों को कैसे आगे बढ़ना चाहिए।
ये नस्ल सुधार तो पहले तो गाय का दूध से आएगा ना, और गाय का दूध कम है, नस्ल सुधार नहीं किया जाएगा तो बेनिफिट तो नहीं आएगा।
हम्म। जी जी
तो कहीं ना कहीं नस्ल पर तो सोचना पड़ेगा 100%।
जी जी जी
जब 10 लीटर वाली गाय से हमको बचत नहीं हो रहा है, कैसो कैसो घर का भरण पोषण चल रहा है, तो 20 लीटर या 25 लीटर तो लाना होगा।
जी जी जी।
तो उसके लिए तो आपको ब्रीडिंग पर काम करना होगा।
तो एक तो प्राकृतिक कृत्रिम गर्भाधान होता है, एक जो है नेचुरल होता है,
हाँ, नेचुरल होता है, हाँ, नहीं तो प्राकृतिक तो करना पड़ेगा, कृत्रिम तो करना होगा, एकदम करना होगा, ये AI तो करवाना होगा।
कृत्रिम गर्भाधान। तो सर कृत्रिम में हमें ये बताएं कि कौन सा सीमेंट जो है आप इस्तेमाल करते हैं जो हाई क्वालिटी है, जो एक बिहार के लिए क्रांति या बदलाव लाएगा, उस सीमेंट के बारे में आप एक बायोडाटा दें सर हमें।
पूरे भारत में बदलाव लाएगा, बिहार की क्या बात है, तो कुछ ही राज्य है जो हमारा ब्रीडिंग पर काम किया है, 3-4 राज्य अभी मुख्य रूप से।
जी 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 जी
तो अगर हम नस्ल पर चलें, जैसे मान लीजिए कि जर्सी है, तो जर्सी है तो पहले तो जर्सी का ब्रीड उसमें डालना चाहिए, जर्सी का, ताकि दो चीज़ है, हमको दूध भी देखना है और कीमत भी देखना है।
जी जी। जर्सी में जर्सी का डालना चाहिए। जी, कीमत भी देखना।
अगर जर्सी को हम किसी दूसरे बुल से क्रॉस कर देंगे तो कीमत घट जाएगा अगर बेचना रहेगा तो।
जी जी जी
तो जर्सी अगर मान लें कि हमारा जर्सी 8 लीटर दूध करती है दिन का, चाहे 10 लीटर दिन का करती है, तो हम जीग टाइसन, समझ रहे हैं ना।
जी जी जी।
जी
तो अगर जर्सी गाय मान लीजिए 10 लीटर दूध कर रही है तो उसको जीक के चाहे टाइसन के जो भी हो अवेलेबल हो, आपको तो घर पर नहीं अवेलेबल होगा, तो हाथ पैर तो मारना पड़ेगा, कहीं तो आपको संपर्क करना होगा तभी अच्छा बुल का सीमेंट मिलेगा।
जी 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 हाँ सही बात, बिल्कुल।
और बहुत कम लोग अभी बिहार में है जो ऐसा सोच को आए हैं कि हमको किसान को अच्छा बुल का सीमेंट देना है।
जी जी
हम तो कहीं भी जाते हैं तो बता देते हैं कि ये रेट है, ये रेट है, आप डलवाइए अच्छा क्वालिटी के।
हम्म,
हाँ, गाय को देखते हैं कि नहीं ये गाय नहीं, कन्फ्यूजन है थोड़ा, तो कहते हैं कि इस बार छोड़ दीजिए, ये दवा चलाइए, तो आप ये ब्रीड को डलवाइए, आपको बेनिफिट आने वाला भविष्य में मिलेगा।
जी मिलेगा।
तो जर्सी में ये बात हो गया जी।
जी
अब चलिए फ्रीजियन पर। तो फ्रीजियन है तो उसमें डालिए अरमादा डालिए, चाहे स्ट्राइकर डालिए, ये सब का क्षमता है 14,000 15,000 लीटर एक बियात का।
जी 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 जी
तो मान के चलिए कि 40 प्लस का है, है ना।
जी
तो हम कहाँ 10 लीटर दूध रहे थे, कहाँ 30 40 50 भी होंगे, निकालेंगे मिल्क,
जी। नेक्स्ट इलेक्ट्रिशियन में।
है ना।
जी
तो हमको 1 से 2 जनरेशन में बहुत अंतर आने वाला है, तो हमको बेनिफिट भी होगा, घर का मालिक स्थिति भी बहुत ज़्यादा सुधरेगा।
जी जी
और अब गिर पर मानिए तो गणपति है ब्राज़ील का, सबसे ज़्यादा दूध करने वाली है बुल है, तो उसका डालिए।
जी जी
कहने का मतलब कि चाहे तो भैंस हो या गाय हो, ब्रीड पर जब तक काम नहीं कीजिएगा तो आपको बेनिफिट नहीं होने वाला है, बदलाव नहीं आने वाला है।
जी मतलब बदलाव भी नहीं है। तो सर ब्रीड में वो कौन सा खास सीमेन हमें दिखाने वाले हैं जिसका खासियत हम लोगों के बीच में अद्भुत?
देखिए अभी देखिए आप इस पर फोकस कीजिए, स्ट्राइकर का है
जी जी। स्ट्राइकर का सीमेन है।
ये, स्ट्राइकर का अभी हमारा गाय को पड़ा है, ठीक, ABS कंपनी का है, ABS America का बुल का है, बुल का है।
तो ये कौन सी sir, कहाँ की है ये? अमेरिका का है। तो इसका सर इलेक्ट्रिशियन का कितना हजार क्षमता है बुल का?
15,000 लीटर है, 14 से 15,000 लीटर है।
15,000 लीटर प्रोडक्शन गाय में मतलब डेवलप का या बदलाव ला सकता है इसके द्वारा।
हाँ हाँ, बदलाव सर।
ये
हाँ, अभी हम लोग हैं 6,000 लीटर, अरे 5-6 हज़ार लीटर पर हम लोग हैं अभी।
6,000 लीटर पे है, बस आधा पे चल रहे हैं।
हाँ, तो पूरे बिहार के एवरेज निकालिएगा तो 6-7, इससे तो ज़्यादा ना है बिहार में, आधा पर चल रहा है, आधों से नीचे में अभी है।
जी जी। तो आधा पे चल रहे हैं हम लोग। तो सर ये जो सीमेंट टैंक है इसके बारे में बताइए, ये कौन सी सीमेंट टैंक है और कैसे आपने इसको लिया है? ये सरकार।
देखिए इसमें हम थोड़ा सा दिखा देते हैं,
जी। ये नाइट्रोजन
नाइट्रोजन है। देखिए ये मेरा उच्च क्वालिटी का ये सब तो है साधारण, माने 1000 1200।
कंटेनर साधारण वाला है।
देखिए इसमें अभी हम 40-50 वो है, इसमें जीग, अरमदा, टाइसन और फिर स्ट्राइकर, ये सब का सीमेंट मेरा है, हाई क्वालिटी हाई क्वालिटी का एनी टाइम हम 50 से 60 सीमेंट अभी रखे हुए हैं और रोज़ कुछ ना कुछ हम माने नया करने के लिए अब सोचे हैं।
जी जी। हाई क्वालिटी सीमेंट है। जी जी
कल भी सीमेंट लाए हैं जो कम कीमत में अच्छे, बाकी उसमें परफेक्ट ना है कि बाछी देगा कि बच्छा देगा, सेक्स सीमेंट ना है, लेकिन वो सब सेक्स सीमेंट है।
जी। सेक्स सीमेंट नहीं है। तो सर हम एक राय जानना चाहते हैं कि मतलब जो हाई जो क्वालिटी की जो सीमेंट होती है उसका रेंज एवरेज क्या होता है कि मतलब किसान या जनता जो है कितने रुपए तक अवेलेबल हो जाता है? अगर 1200 से 1600 के 16,000 के लीटर के बीच में अगर मिल्क कैपेसिटी का क्षमता वाला अगर टाइसन है, जिग है या अलग अलग जो स्ट्राइकर है, इसकी क्या प्राइस होता है औसतन से?
देखिए खरीद रेट जैसे जीग का है तो 1500 रुपया पड़ता है, फिर हम जाके लाए उसका खर्च जुटेगा, है ना।
जी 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 जी
हम बहुत कम खर्च में हम अगर कोई ये बंदा आएगा अदर स्टेट का चाहे अदर जिला का तो हम दे देंगे सीमेंट, वो अपना ले जाकर लगाए।
जी। तो सर जैसे आपको डेयरी सेक्टर से भी कोई सपोर्ट मिलता है सरकारी तौर पे कि अगर कोई संभव नहीं है?
अभी सरकारी सपोर्ट डेयरी से सेक्स सीमेंट आ रहा है, लेकिन बहुत तगड़ा बुल का नहीं है, नहीं है जैसे जी का नहीं है, नहीं जी का नहीं है, टाइसन का नहीं है।
जी। बहुत तगड़ा बुल का नहीं है, सेक्स सीमेन आ रहा है लेकिन उतना नहीं है। जी
जर्सी में आप बात अगर आगे करते हैं तो मैक्सवेल का आ रहा है, हाँ तो उतना नहीं है वो तगड़ा जितना जीग और टाइसन है।
जी। अच्छा जी, मैक्सवेल।
एक बाद में जर्सी आती फ्रीजियन में भी है तो बहुत ज़्यादा ऊपर का नहीं है वो।
तो दोस्तों ये सब बुल का आप नाम जान लें और ये सब आपके काम आएंगे कि कौन सा सीमेंट देने वाले आए हैं, तो ये सब सीमेंट होना चाहिए। अगर बदलाव लाना है तो इन्हीं सब सीमेंट का इस्तेमाल करके ब्रीडिंग में एक सोच लाना होगा बदलाव के लिए।
सोच लाना हो, सही बात।
और क्या सर जनता को आप बताना चाहते हैं कि सीमेंट देते समय क्या सावधानियां बरतनी चाहिए सर, जो अनसक्सेस हो जाता है आजकल?
देखिए सीमेंट देने के लिए तो बहुत कुछ है। अगर मान लीजिए कि हम एक सावधानी से चूक हो जाएंगे, जैसे मान लीजिए कि हम सीमेंट निकालें, जितना जल्दी इसको थोइंग करें, जैसे टेम्परेचर होना चाहिए 34, 35, 36 तक जा सकता है।
जी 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 जी
टेम्परेचर देख ले पानी का, उसमें सीमेंट जैसे एक्स्ट्रा निकाले तो एक दो झटका मारिए ताकि वो अपना टेम्परेचर जो माइनस में है थोड़ा सा टेम्परेचर में आ जाए, नहीं तो तुरंत अगर डाल दिया जाएगा तो ब्लास्ट कर जाता है, उड़ जाता है सीमेंट।
जी जी जी। अच्छा, उड़ जाता है।
तो एक दो झटका मार दीजिए हवा में, इसके बाद डालिए इसको 15 से अच्छा 30 सेकेंड से 35-40 सेकेंड तक पानी में छोड़िए, ठीक है ना।
जी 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 जी
इसके बाद इसको जब आप गन में लोड करते हैं तो 90 डिग्री कोण पर एकदम कटना चाहिए एकदम।
जी जी। गन में मान लीजिए लोड करना है तो ये
हाँ लोड हुआ, मान लीजिए कि ऐसे लोड ही हो गया
कौन सा भाग पीछे रखना चाहिए सर? ये जो लॉक वाला भाग पीछे रखना चाहिए।
लॉक वाला भाग, हाँ ये पिस्टन इसी पर जाएगा।
जी जी जी।
तो जैसे मान लें कि ये लॉक डाल दिया तो इसको कटिंग, ये तो रद्दी सीमेंट है वो हम बता रहे हैं, तो एकदम आँख के सामने रखिए, एकदम जस्ट 90 डिग्री कोण पर एकदम सीधे काटिए।
ये सीमेंट डाल दिया आपने। जी जी।
हाँ इससे होगा क्या ना कि देखिए अब कहाँ चूक होता है लोग से।
90 डिग्री पे काटना है। जी जी जी। आज दिए तो इतने सारे वीडियो भी बना है तो सर ये अभी क्या है इसमें आगे का प्रोसेस शुरू कर। हाँ, तो आगे काटने के बाद।
ये आप जो ये देख रहे हैं शीथ में हरा भाग छोटा बूटी, इसको यहाँ सीमेंट में इतना अच्छा से बैठ जाना चाहिए कि जो लिक्विड इसमें है वापस पिस्टन दबाने के बाद वापस ना आए, रिटर्न ना हो, सीधे जाए गर्भाशय में।
जी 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 जी। नहीं। जी जी। सीधे गर्भाशय में जाए।
तो यही हो जाता है। अगर इसको तिरछा काट दिया जाए, 90 डिग्री कोण पर न कटे, अगर ये 70 डिग्री चाहे 60 डिग्री कोण पर कट जाएगा तो आप कितना ही अच्छा से इसको बैठाइएगा तो इसका कुछ भाग रिटर्न आके सीथ में रह जाएगा।
जी जी जी। नहीं बैठे, रह जाएगा।
तो रिटर्न अगर लिक्विड आ रहा है तो उसमें शुक्राणु भी आ सकता है।
जी जी
तो आप तो गलत कर दिए।
जी
अगर गाय में कोई गलती नहीं है, गर्भाशय में कोई गलत नहीं है गाय के अंदर, आप खुद 1% भी गलत कर दिए तो न मानेगा जानवर।
जी जी। नहीं मानेगा।
तो आपको लगेगा अगर नहीं अपना गलती महसूस कर रहे हैं कि गाय में कुछ गड़बड़ी है तो आप उसको धुलैया कर बैठिएगा चाहे कुछ कर बैठिएगा।
जी जी
उदाहरण लिखिए अभी बिट्टू को, ये लड़का जो है, कई अब हम उदाहरण देंगे, धर्मपुर का उदाहरण देंगे हम बीच।
जी जी। इसमें अक्सर जो लास्ट जो क्या होता है सिस्टम के अंदर जब लॉकिंग सिस्टम हो जाए।
हाँ, तो वह लॉकिंग, इस लॉक में सीमेन नष्टा को खूब अच्छा से ही बैठ जाना चाहिए, समझ गए ना।
अच्छा, बैठना चाहिए लाल ये जो ग्रीन वाला है।
हाँ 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 हाँ, तो ये जैसे मान लीजिए कि बैठ गया, ऐसे बैठ गया तो पिस्टन को थोड़ा दबा के देख लेना चाहिए बाहरे में किससे निकल रहा है कि नहीं।
अब जो है। जी जी। अच्छा दबा, अच्छा थोड़ा दबाना चाहिए।
एक बूंद अगर धरती पर गिर जाए उससे कोई लॉस नहीं है, ठीक है ना।
जी जी।
तो ये दिमाग में परफेक्ट हो जाएगा कि मेरा शीत सही है।
सही।
इसके बाद जब हम गुदा मार्ग में हाथ लगाते हैं तो जितना जल्दी हो तेज प्रकाश में सीमेंट नहीं पड़ना चाहिए।
जी जी।
कोई खास बात कि हाँ, टेम्परेचर की बात हो रहा था कि अगर बहुत तेज टेम्परेचर है मौसम का, तो उसमें अगर गन हम ले जाएंगे खुला में तो इसका टेम्परेचर जैसे ही बढ़ जाएगा तो शुक्राणु मर जाएगा, ये तो निश्चित है 100%।
ये तो हो गया मान लीजिए सीथ रेडी। जी जी जी। मर जाएगा। जी।
तो ये सब छोटा छोटा गलती अगर हम लोग कर लेंगे तो सुधार करना पड़ेगा, यहाँ सुधार करना पड़ेगा।
सुधार करे तो बदलाव। जी। एआई होल्डर की है वो, जो कृत्रिम गर्भाधान करता है उसको क्या पता।
हाँ, ये AI का जिम्मेवारी बनता है। किसान तो बेचारा है, किसान को क्या जानकारी है, किसान समझ जाता है कि सीमेंट पड़ गया मान जाएगा, लेकिन मानता नहीं है जानवर।
जी
और कुछ कुछ जानवर मान लीजिए कि अच्छा से हीट में ना है, वहाँ भी हम ही लोग गलत कर पाते हैं।
जी। वहाँ पे पहले चेक करना है हीट को।
आप तो।